नेक्स्ट हम बात करते हैं पर फिक्स एंड फ्लोटिंग नंबर्स के बारे में तो फिक्स नंबर्स को आया है, फिक्स रिपर्जेंटेशन है जहां पर हम फिक्स नंबर ओव बिट्स जो है वो इंटीजर पार्ट के लिए और fractional part के लिए जो use करती है और floating point का number का है जो हमारा radix है जो decimal point है वो move कर सकता है कहीं पे भी मतलब left right जैसे देखो 10 10 point अगर मैं let's say 0 लिख दू मतलब मैं अगर इसको normal भी लिखता हूँ 10 तो मैं यहां पे dot लगा हूँ चाहे ना लगा हूँ एक ही बात है मतलब यह जो dot है मैंने यहां पे fix कर दिया या फिर अगर मैं let's say 0.15 लिख दू तो इदे को यह मैंने बिल्कुल left side में fix कर दिया अगर मैंने बिल्कुल left side में fix कर दिया dot यह बिल्कुर right side में fix कर दिया that is called a fixed point representation लेकिन अगर यह float कर रहा है मतलब let's say मैंने लिखा number 101.1 101.1 तो यह क्या बन गया यह आपका बन गया 5 101 क्या होता है 5 और यह 0.1 0.1 मतलब 1 by 2 यहां पे आएगा 1.2 का मतलब क्या है 5.5 यह क्या represent कर रहा है 5.5 let's say मैंने इस point को क्या कर दिया इस point को right में move कर दिया क्या बन गया 1011 बन गया 1011 तो 1011 क्या होता है 11 होता है getting the point तो यानि देखो इसको multiply by 2 करोगे तो क्या answer आजएगा 11 ही आजएगा क्यूंकि आप इसको क्या लेक सकते हो 1011 और आपने point को इधर move किया तो आप इसको into 2 raise to power में क्या लिख सकते हो 2 raise to power में आप इसको 1 जो है वो इस तरीके से लिख सकते हो तो 2 raise to power sorry 2 raise to power माइनस में लिखोगे क्योंकि हमने value को जैसे हम right में बढ़ाते हैं तो यानि हम क्या कर रहे हैं उसको कम करने कोशिश कर रहे हैं और अगर हम left में कर रहे हैं तो right में अगर करते हो तो 2 raise to power में minus में लिखते हो और अगर left में कर रहे हो तो 2 raise to power plus में कहने का मनलब क्या है let's see मेरे पास 100 है number है 100 अब यहाँ पर यह देखो dot है इस dot को अगर मैंने left में किया तो यानि मैं number को कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो इसको कह लिखोगे 10 into 10 raise to power 1 getting the point तो यह क्या बन गया 100 ही बन गया let's see मैंने एक और dot को इधर shift कर दिया और left में shift कर दिया क्या बन गया 1 into 10 raise to power 2 क्यूंकि left में जब हम करते हैं तो left में हम कर क्या रहे हैं इस number को कम कर रहे हैं तो number को जब कम कर रहे हैं तो power of 2 में power जो है वोन plus में लिखते हैं और अगर let's see मेरे पास number है 100.00 getting the point और अगर मैं इसको right में shift कर रहा हूँ dot को redix को right में shift कर रहा हूँ तो और देखो 100.0 into 10 raise to power क्या लिखूंगा minus 1 लिखूंगा getting the point क्यूंकि मैंने इसको number को बढ़ाने की कोशिश कर दिया यहाँ पे 0 एक और add करो 0.0 यहाँ पे मैंने इसको क्या बना दिया 1000 बना दिया तो यहाँ पे अगर मैं move करूंगा तो कहीं न कहीं क्या हो गया floating जो है जो मेरा redix है वो क्या करता जा रहा है move करता जा रहा है तो fix में हमारे पास fix length होती है fix bits हैं तो आप उससे ज़्यादा extra use नहीं कर सकते लेकिन floating point क्या करता है floating point आपको एक तरह से help करता है कि भी आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो value को represent कर सको next हम बात करेंगे normalization in the floating point number तो देखो यहाँ पे मैं एक simple example से आपको समझाता हूँ let's say मेरे पास number है 101.1 101.1 अब हम करते क्या है normalization का मदलब क्या है कि basically हम यहाँ पे दो तरीके से होती है explicit और implicit पहले मैं आपको explicit के बारे में बता रहा हूँ आपको देखो यह number को आपको floating point में represent करना है 101.1 अब करना क्या आपको यह जो radix है ने dot को बिलकुल आप जो msb1 है जो most significant one है उसके बिलकुल left side में क्या कर दो shift कर दो मतलब यहाँ से उठा के कहां पे shift कर दो उसके left में तो यह क्या बन जाएगा 1.1011 getting the point बहुत ही simple बस इसको dot को मैं pen change कर देता हूँ color यहाँ पे इस dot को उठा के जो most significant one होगा न उसके left में छोड़ दो ठीक है न one तो यहाँ पे भी है लेकिन जो most significant one है जो बिलकुल आपके left में one है उसके left में जो है वो छोड़ दो तो left में यहाँ पे हमने छोड़ दिया जैसे हमने यहाँ पे छोड़ा अब इसको क्या लिखोगे इसको 2 raise to power क्योंकि इसमें base जो है binary के case में base क्या होता है 2 decimal के case में क्या होता है 10 तो इसको 2 raise to power आप क्या लिखोगे 2 raise to power लिखोगे 3 क्यों हमने 3 places जो है वो इसको क्या कर दिया 3 places left में shift कर दिया number को हमने छोटा कर दिया number को हमने छोटा कर दिया तो power on positive में लिखेंगे ताकि जब हम इसको multiply करें तो आपका answer जब हो as it is achieve हो जाए तो यह basic सा point है अब देखो अब हमारे पास जो floating point में होता क्या है floating point representation में हमारे पास 3 field होती है एक होता है sine bit, एक होता है exponent और एक होता है mantissa sine bit बताता है एक bit की होती है यह by default कि जो positive number है negative number है जैसे हमारे पास यह जो number है positive number है तो इसको हम 0 से represent करें negative होता है तो इसको हम 1 से represent करते हैं ऐसी अगर हम बात करें exponent, exponent basically क्या बताता है 2 raise to power में क्या है 2 raise to power में देखो क्या है 2 raise to power में है 3 तो हम क्या लिखेंगे इसको इसको हम लिखेंगे normally one one getting the point क्योंकि अब three को हम कैसे represent करते है three को हम represent करते है zero one one भी लिख सकते हो या normally या one one भी लिख सकते हो लेकिन let's see अगर मेरे पास exponent चार बिट का है और मेंटीस सा पाँच बिट का है अगर मुझे इस तरीके से दिया हो पहली कि मेरी representation इस तरीके से है तो आपको करना क्या है भाईया one one के आगे आप two zero लगा दो simply three को represent करना है और three को represent करने के लिए चार बिट लगेंगी तो क्या लिखो zero zero one one लिख दो तो exponent field आपने fill कर दिया मेंटीसा क्या होता है यह जो dot के बाद सारी value बची that is your मेंटीसा तो क्या है one zero one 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 zero one one लेकिन यहाँ पे देखो अगर आपको चार फिल्ड का दिया है तो चार फिल्ड आपने भर दी क्योंकि देखो न यह देखो मैं अगर point 50 है ठीक है न point 50 तो भाईया point 50 के आगे जितनी मर्जी zero लगा दो कोई पंगा नहीं है हाँ dot से पहले let's say अगर 50 है तो उससे पहले भी आप जितनी मर्जी लगा सकते हो लेकिन dot से पहले अगर 50 है उसके बीच में मतलगा न आपको I think यह basic mathematics अल्रेडी पता ही है तो यह आप simply इसको इस तरीके से represent कर सकते हो ऐसी let's say एक और इसको बोलते हैं explicit तो explicit के case में हमारे पास formula क्या बनता है minus 1 की power s s मतलब sin bit तो देखो sin bit के है 0 तो 0 करोगे तो answer क्या जाएगा positive number आजएगा 1 full करोगे तो answer जो है वो negative बन जाएगा 0 point 0 point क्यों लिखा क्योंकि हम हमेशा obviously इसको 1 जो बिल्कुल left में 1 होगा उसके तरफ ले जाएगे तो उससे पहले क्या होगा by default उससे पहले आप 0 ही लिख सकते हो तो यानि आपका सीधा mantis सा field जो है वो यहां से start होगा into 2 raise to power e e आपकी क्या है 3 ठीक है तो आप इसमें ये सारी values आप ये जो values है सारी इसमें बरोगे तो आपको यही number जो है वो achieve हो जाएगा तो यह होती है explicit अब देखो एक और example आपको समझाता हो let's say 0.00110 0.00110 अब देखो ये number आपको दिया हुआ है तो इस number को अगर आपको explicit normalization के तरीके से लिखना है और वही हमारे पास field है तो कैसे लिखोगे अब आपको करना है क्योंता है explicit के कि इसमें मेंचे याद रखना कि ये dot को बिल्कुल जो हमारे पास one है न जो भी most significant one है उसके left में तो देखो one कहां पर most significant है ये रहा most significant है मनले left side में जो पहला one है तो left side में obviously यही सबसे पहला one है इसके इदर तो कोई number है ही नहीं तो आपको करना है क्या इसको यहाँ पे shift कर दो तो यह क्या बन जाएगा point one one zero इसके पहले आप चाहे zero लिखना चाहते हो एक zero लिख लो कोई फरक ही नहीं बढ़ता 0 point one one zero into two raise to power कितने shift किया दो shift किया तो यानि यह क्या बन गया two raise to power minus two getting the point two raise to power minus two तो यह simple सा point है अब आप इसको represent करोगे तो कैसे करोगे same way sine sine bit कौन सी आपकी zero क्योंकि यह हमारे पास जो है वो positive number है अगर हम बात करें exponent की और mantissa की तो mantissa लेट से अगर आपका 5 bit का है तो आपको करना है one one zero यह आपका mantissa जो है simply क्या कर दिया थरी को लिख दिया five आता तो आप उसको लिख देते six आता उसको लिख देते लेकिन minus two है तो minus two के case में क्या करोगे एक तो simple सा method क्या है minus two क्या होता है minus two आपका exponent चार bit का है तो minus two को है zero zero one zero लिख सकते हो इसको आप two's compliment जैसे मैंने आपको भी बता है minus two को अगर आप positive में लिखना है तो आप इसका two's compliment ले लो क्या बनेगा one one zero one और इसमें one add कर दो तो यह क्या बनेगा one one zero one one तो आप एक तरीका क्या कर सकते हो one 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 zero getting the point तो हमें बता है कि यह two's compliment में प्रिजेंट कर रहे है तो इस तरीके से आप इसको solve कर सकते हो आपका answer आजाएगा एक इसमें छोड़ा सा funda और है that is called a biasing जो मैंने आपको बताया है access code access code जो है वो हम use करते है access code का basically funda क्या है अभी आपको पता लग जाएगा यह देखो minus two है अब हमारे पास जो numbers है वो 4 bit का number है यहापे number कितने bit का है 4 bit का हमारे पास number है या let's say अगर हम exponents अगर हम बड़ा भी ले ले let's say exponent अगर हम 4 bit कई लेके चलते है तो 4 bit के case में हमारे पास range क्या बनती है 4 bit के case में हमारे पास range बनती है minus two raised to power n minus one से लेके 2 raise to power n minus 1 minus 1 तो यानि इसमें आप put करोगे तो क्या बनेगा minus 2 raise to power n n की value क्या है 4 4 minus 1 करोगे तो क्या आसवर आएगा 3 से लेके 2 raise to power 3 minus 1 यानि minus 8 से लेके 7 तो देखो इन में से सबसे बड़ा number कौन से सबसे बड़ा मतलब यह हमारा जो 8 है it will be your biased number यह क्या हो गया bias तो यानि आप इसको excess 8 भी बोल सकते हो यह हमने क्यों कर रहे है अभी आपको पता लग जाएगा तो देखो minus 2 है इसमें आप क्या कर दो 8 plus कर दो बलब 8 जो है वो add कर दो answer क्या आजएगा 6 answer क्या गया 6 अब आप क्या करो 6 को normally कैसे represent करते है 0 1 1 0 getting the point तो 0 1 1 0 यहाँ पे लिखतो मैं color change कर देता हूँ अब आपको यहाँ पे minus 2 को compliment में 2's compliment में लिखने बजाए आप इसमे bias add कर दो bias आप कैसे calculate करोगे मैंने आपको बता दी जो भी maximum number आपको बन रहा है यह बत सोचना कि minus 8 maximum कैसे हो गया 7 maximum है जो भी इस पूरी range में सबसे बड़ा number कौन सा बन रहा है आपका 8 बन रहा है तो उस value को आप उठालो ऐसे अगर हम बात करें 5 digit की case में कौन सा बनेगा minus 16 से लेके plus 15 range बनेगी 10 तो low जी यह हमारा exponent इस तरही के से आ गया अब अगर आपको लगता है कि सर अगर वेल्यू को कैसे find out करेंगे back तो आपका जो formula क्या बन गया minus 1 की power s into 0.m यह आपका क्या हो गया minty सा हो गया into 2 raise to power exponent minus 20 exponent minus 20 तो देखो यह formula आपका हो गया bycing को use कर ली तो देखो अब यह क्या बन गया minus 1 की power 0 यह आपकी value 0 ही है ठीक है m क्या है आपका minty सा minty सा आप simply लिख लो 11000 यह आप जो भी लिखना चाहते हो यह आपका क्या बना 0.11000 यह बना था 0.11000 यह आपका क्योंकि 0 तो इतनी मर्जी लगा सकते हो into 2 raise to power e e की value क्या है यहापे e की value है यहापे 6 तो 6 minus 8 6 minus 8 8 क्या है यहापे bias तो 6 minus 8 करोगे answer क्या हैगा minus 2 आएगा तो देखो minus 2 आगया जिसको हमने compliment में represent किया तो compliment की बजाए हम bias use कर लेते हैं यह fund है बाइस का बहुत छोड़े points है बहुत detail में करा रहा हूँ बहुत deep में करवा रहा हूँ अगर आपको इतना नहीं करना तो आप छोड़ भी सकते हूँ लेकिन सारे के सारे points जो है ताकि आपको ऐसे न लगे कि कोई इतना सा point भी आपका रह नहीं गया ठीक है न यह आपको जो है वो feeling जो है ऐसे ना है कि कोई point आपका रह गया अब हम बात करते है implicit की implicit के case में मैं आपको देख़ो यह example के तौर पे लेके चलता हूँ example के तौर पे लेके चलता हूँ एक निया example आपको बता देता हूँ लेट से हमारे पास कोई भी number हम लेके चलते है number है हमारे पास let's say four point या let's say हमारे पास number है कोई भी five point eight seven five five point eight seven five इसको आप क्या लेके होगे 101.111 101.111 तो इसको अगर आप इस तरीके से represent करोगे तो देखो इसमें वही चीज़ अगर आपको explicit करना तो आप क्या करोगे इसको यहाँ पे shift करोगे तो point one zero one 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 इस तरीके से बन गया into two raise to power three क्योंकि आपने three जो है वो shift कर दी है decimal अब देखो यहाँ पे अगर आप represent करोगे s की value let's say हमारे पास जो है वो क्या आगे 0 और यहाँ पे अगर let's say हमारे पास जो है वो exponent 4 का है mintisa 5 bit का है तो देखो exponent तो क्या आगया three three को 0011 और mintisa क्या आगया one two three four five तो देखो one zero one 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 तो लिखा गया लेकिन यह जो point है यह रह गया यह one last में यह one यहाँ पे fit ही नहीं आ सकता क्योंकि हमारा mintisa 5 bit का था और यह मेरे पास 6 bit की value है zero होता तो कोई दिक्कत नहीं थी लेकिन यहाँ पे one है तो यह one यहाँ पे रह गया तो अब हम क्या कर सकते है एक technique क्या है या तो आब इसको बढ़ा दो इसका mintisa का size बढ़ा दो यह तो normal technique होगी एक technique क्या है आपकी implicit implicit के case में हम क्या करते है बस एक ही difference है explicit में हम क्या करते है point one जो भी हमारा बिल्कुल last में one है जो हमारा बिल्कुल left में one है उसके left में ले जाते है redix को dot को लेकिन implicit के case में हम उसके right में लेके जाएंगे मनलब इसको यहां पर one point mintisa बनाएंगे उपर हम क्या बनाते है zero point mintisa यहां पर one point mintisa तो बस आपको करना है कि आप यह इसको बिल्कुल दो shift करने के बजाए न इसको यहां पर दो shift करने के बजाए आप इसको 3 shift करने के बज़ाए 2 shift कर दो तो यहानी क्या बन ज़ेगा 1.0111 बन ज़ेगा ठीक है न 1.0111 बन ज़ेगा ठीक है तो बस अब इसको represent कर दो है 2 raised to power 2 तो 2 raised to power 2 को represent करना है तो यह sign bit आपके 0 है 2 को represent करने के 0,0,10 और मैं टी साब को क्या represent करो है 0, 1, 1, 1, 1 तो देखो 5 bit में represent कर दिया 4 bit में ये 1 bit में हो गया तो ये आपका इस तरीके से representation जो है वो हो गई अब आपको पते ही इसको आपको convert करना है तो आपको पते ही मिंटी सा क्या होता है 1 point मिंटी सा तो 1 point क्या हो गया 0, 1, 1, 1 तो देखो वही आपका same value आगी तो बस ये सिर्फ representation का तरीक है ऐसे इन्होंने यहाँ पर किया हुए देखो ये हमारे पास number है last वाले two values देख लो बस last वाले two values में देखो ये जो dot है हम यहाँ पर जो original number था ये था हमने किया क्या इस dot को पहले इधर shift किया फिर इधर shift फिर इधर shift जब हमने इसको point यहाँ तक ले आई one के left तक it is got the explicit ये क्या है second last आपकी explicit तो explicit हमने इस तरीके से represent कर दी तो देखो इसमें last में one आया ही नहीं ये one यहाँ पर आया ही नहीं पाया क्योंकि fit ही नहीं हो पाया तो one point one कर दिया into two raise to one minus four minus four क्यों है क्योंकि मैं dot को यहाँ से लेकि यहां तक लाया है चार bit मैंने right में किया तो minus four इस तरीके से represent कर दिया अब देखो यहाँ पे जो है वो यह use कर रहा है इसने four को direct नहीं यहाँ पे लिखा यह देखो लेकिन यह जो one one zero zero कैसे लिखा है one one zero zero कैसे लिखा लेकिन क्योंकि हमारे पास number तो minus four है तो इसने वही biasing का funda जो है वो यहाँ पे use किया यहाँ पे biasing जो है यह 5 bit में represent कर रहे है यहाँ पे हम represent कितनी bit में कर रहे है 5 bit में represent कर रहे है यह यहां पर original question जो था ना उसमें जो हमारी field थी यह 5 bit की थी इसने यहां पर 4 bit में किया हो यह 5 bit की field थी तो 5 bit की field में obviously मेरा जो biasing क्या हैगी 2 raise to power वही same formula यूज करोगे तो minus 16 से लेके 15 तक तो यानि 16 is the biggest term तो 16 minus 4 करोगे तो क्या answer आएगा 12 तो देखो इसने 12 को यहां पर represent की है तो जब आप इसको convert करोगे तो वही exponent minus bias का जो formula मैंने आपको बताया वो आपको use करोगे